मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो।
दोस्तों, क्या आप जानना चाहते हैं कि आपकी कुंडली में धन योग या राजयोग है? ऐसा कौन सा रत्न है जो आपका भाग्य उदय करवा सकता है? कहीं आपकी कुंडली में मांगलिक दोष या कोई कालसर्प दोष या कोई ऐसा दोष तो नहीं? इन सभी बातों का जवाब आपको मिलेगा भृगु पत्रिका में। भृगु पत्रिका में इन सभी बातों के साथ साथ आपको मिलेगा 10 साल का आपका भविष्य फल भी, और ये सभी कुछ मिलेगा सिर्फ 501 रुपए में। तो दोस्तों, आप अभी मंगवा सकते हैं अपने खुद के लिए या अपने परिवार के सदस्यों के लिए ये भृगु पत्रिका, वो भी डिजिटल फॉर्म में। जस्ट इसको मंगवाने के लिए क्लिक कीजिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक के ऊपर।
दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है हल्की लंबाई में एक रेक्टेंगल जैसी शेप बनाती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की शेप इनकी हथेली की जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग नेचर को और साथ ही साथ काफी ज्यादा एनालिटिक टाइप की नेचर को भी। और अगर हम चेक करें इनकी फिंगर्स की लेंथ को तो फिंगर्स काफी अच्छी लेंथ में है। फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। आप देख सकते हैं ऐसी बारीक सीधी खड़ी रेखाएं इनके लगभग सभी फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही हैं। ऐसी रेखाओं का होना काफी पॉजिटिव माना जाता है। ऐसे व्यक्ति बहुत ही मिलनसार स्वभाव के होते हैं, दूसरों के साथ बहुत अच्छे से पेश आने की तहजीब इनके भीतर रहती है। और अगर देखा जाए फिंगर्स की लंबाई को तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शनि फिंगर यहाँ पर काफी अच्छी लेंथ में है, स्ट्रॉन्ग है, थिकनेस भी, भी अच्छी नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे नेटिव काफी हार्ड वर्किंग नेचर के होते हैं, काफी मेहनती होते हैं और जिस वजह से अपनी लाइफ में काफी अच्छी तरक्की पाने में कामयाब रहते हैं। अगर बात करें इनकी सूर्य फिंगर की, जो सेकंड, अ, लॉन्गेस्ट फिंगर है यहाँ पर इनके हाथ में, यहाँ आप देख सकते हैं इस फिंगर की जो लंबाई है इनकी, अ, बृहस्पति फिंगर से भी ज्यादा नजर आ रही है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति के भीतर क्रिएटिविटी का लेवल काफी अच्छा होता है, आर्टिस्टिक क्वालिटीज काफी स्ट्रांग रहती हैं, एक बहुत ही अच्छा सोशल सर्कल क्रिएट कर पाने में कामयाब रहते हैं ऐसे नेटिव जिनकी सूर्य फिंगर लंबाई में हो। और अगर हम कंपेयर करते हैं बृहस्पति फिंगर के साथ तो बृहस्पति फिंगर थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है, लेकिन बहुत ज्यादा शॉर्ट इसको नहीं कह सकते। सूर्य फिंगर का अच्छी लेंथ में होना नेटिव को रिस्क टेकर भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति लाइफ में डिसीजंस लेते समय कई बार जल्दबाजी भी दिखा बैठते हैं और खासतौर पर अपनी धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी कई बार रिस्क ले लेते हैं और जैसे अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर देते हैं जहां पर लॉस के चांसेस भी हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, ऐसी जगहों पर भी अपने धन को इन्वेस्ट कर सकते हैं।
और बात करते हैं इनकी गुरु फिंगर की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बृहस्पति फिंगर थोड़ी शॉर्ट लग रही है लेकिन बिल्कुल स्ट्रेट है, थिकनेस में काफी अच्छी नजर आ रही है, जिस वजह से विजडम काफी अच्छी रहेगी, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी इनकी रहने वाली है और अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज भी इनके भीतर रहने वाली हैं। अगर देखा जाए इनकी सबसे छोटी फिंगर यानी कि मरकरी फिंगर को, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मरकरी फिंगर की जो लंबाई है सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुँच रही है। यह फिंगर काफी अच्छी लेंथ में नजर आ रही है, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसे नेटिव के काफी स्ट्रांग रहते हैं। थोड़ी सी लो सेट है ये फिंगर, जिसकी वजह से थोड़ी शाई नेचर तो रह सकती है, लेकिन overall communication skills, calculations and business acumen ऐसे नेटिव का काफी स्ट्रांग रहता है। अब देखते हैं इनकी फिंगर्स में बनने वाले गैप्स को, तो यहाँ पर आपको नजर आएगा एक हल्का गैप बनता हुआ। इसी तरह के कुछ गैप्स आपको इन एरियाज में जो फिंगर्स के बेस फैलेंजेस होते हैं यहाँ पर भी हल्के गैप नजर आएँगे। इस तरह के गैप्स का होना नेटिव को खर्चीला बनाता है। ऐसे व्यक्ति धन को बहुत ज्यादा समय तक अपने पास रोक कर नहीं रख पाते, खर्च कर देते हैं, इन्वेस्ट कर देते हैं। इस तरह की दिक्कतें लाइफ में फेस करनी पड़ सकती हैं। ओवरऑल इन गैप्स का होना व्यक्ति को इंडिपेंडेंट नेचर का भी बनाता है। ऐसे व्यक्ति ज्यादा समय किसी के अंडर रहकर काम नहीं कर पाते जिनकी सभी फिंगर्स में इस तरह के गैप्स हों। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी सभी रेखाओं को और इनके सभी माउंट्स को। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है जो यहाँ से इस माउंट को हल्का सा लो सेट दर्शा रही है। जो यह माउंट है, यह जो माउंट रहता है इसको हम मरकरी माउंट कहते हैं। मरकरी माउंट हल्का सा लो सेट है जो इंडिकेट करता है शाई नेचर को। ओवरऑल मरकरी रेखा इनके हाथ में मौजूद है। इस एरिया में आप देख सकते हैं आपको दो रेखाएं ऊपर की तरफ बढ़ती नजर आएंगी। इस तरह की रेखाएं होने से नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन अच्छा हो जाता है, लेकिन थोड़ी शाई नेचर की जो संभावना है वो तो फिर भी कंटिन्यू रहेगी। और अगर देखा जाए तो आपको यहाँ पर कुछ खड़ी रेखाएं भी नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं का होना पॉजिटिव संकेत देता है। ऐसी रेखाएं होने से व्यक्ति के भीतर सिंपैथेटिक नेचर रहती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के प्रति काफी सिंपैथी रखने वाला होता है, दूसरों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की क्वालिटी ऐसे नेटिव के भीतर आ जाती है। और यहाँ पर खड़ी रेखाएं होना व्यक्ति के बिजनेस एक्यूमेन को भी स्ट्रॉन्ग करता है। अब बात करते हैं इनके सूर्य माउंट की, तो सूर्य माउंट यहाँ पर हल्का सा वीक होता हुआ नजर आ रहा है। सूर्य माउंट का जो यह एरिया है अंदर की तरफ दब रहा है, जिस वजह से बहुत ज्यादा फेम और यश मिलने में दिक्कतें रहती हैं। या माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव दूसरों की कितनी भी मदद कर ले, बदले में कोई रिवार्ड या कोई रिकॉग्निशन नहीं मिल पाती। यहाँ पर इस माउंट का दबना यहाँ पर इनके यश और फेम को थोड़ा सा कम करता हुआ नजर आ रहा है। शनि की बात करते हैं तो शनि माउंट भी यहाँ पर हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है। यह माउंट अगर दब रहा हो तो नेटिव को लाइफ में स्ट्रगल और हार्डवर्क काफी करना पड़ता है।
और अगर कोई लंबी भाग्य रेखा हाथ में मौजूद हो तब काफी हद तक स्ट्रगल से राहत मिलती है। आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पर, यहाँ से एक रेखा आपको नजर आएगी, बहुत ज्यादा स्ट्रांग तो नहीं लेकिन कुछ इस एरिया तक, और इसके बाद एक बहुत ही लंबी और स्ट्रांग लाइन नजर आ रही है। यह जो रेखा है जो इस एरिया से शुरू हो रही है, खासतौर पर माइंड लाइन के ऊपर से, लगभग 36 की एज के बाद बहुत अच्छी तरक्की को दर्शाती है। ऐसे व्यक्ति 36 की एज के बाद बहुत तरक्की करते हैं लाइफ में, काफी उच्च ओहदे तक पहुँच जाते हैं और अगर बिजनेस में हो तो बिजनेस के जरिए बहुत सारा धन कमा पाने में सक्षम हो जाते हैं अगर इस तरह की रेखा माइंड लाइन से ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आए। उससे पहले भी अच्छा धन आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यहाँ पर एज रहेगी लगभग 28 की एज के बाद से प्रोग्रेस होनी शुरू होगी, लेकिन ज्यादा बेहतर रिजल्ट्स इन्हें 38 की एज के बाद मिलने की संभावना नजर आ रही है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ खड़ी रेखाएँ नजर आएँगी। इस तरह की खड़ी रेखाओं का होना इस माउंट के ऊपर इंडिकेट करता है कि नेटिव को ओल्ड एज में भी काफी अच्छा धन मिलता रहेगा। जो इनकम जनरेशन है वो ओल्ड एज में भी होती रहेगी। शनि माउंट के ऊपर ऐसी खड़ी रेखाएँ अगर मौजूद हों तो यहाँ पर यह बेहतर चिन्ह है। और अगर हम बात करें इनके गुरु माउंट की तो यह एरिया हल्का सा शिफ्ट हो रहा है शनि की तरफ। ओवरऑल यह माउंट अच्छा है, थोड़ी वैराग्य की भावना इनके भीतर रह सकती है, लेकिन नॉलेज के मामले में ये बहुत अच्छे रहेंगे। नॉलेजेबल पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है और थोड़े से धार्मिक रुचि के ऐसे व्यक्ति होते हैं। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट की। आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन बिल्कुल स्ट्रेट चल रही है यहाँ पर, और एक रेखा यहाँ से एक ऊपर की तरफ इस तरह से बढ़ती हुई जो हार्ट लाइन को सपोर्ट करती नजर आ रही है। इस तरह की रेखा अगर हाथ में मौजूद हो तो व्यक्ति थोड़ा इमोशनल हो सकता है। यह रेखा आप देख सकते हैं बिल्कुल शनि माउंट पर एक कर्व बनाती हुई जो हार्ट लाइन की एक ब्रांच के तौर पे काम करती है, जबकि इनकी मेन हार्ट लाइन बिल्कुल स्ट्रेट है। यह हार्ट लाइन बिल्कुल स्ट्रेट होकर अगर बृहस्पति माउंट पर पहुँच रही है तो यह दर्शाती है कि ऐसे नेटिव बहुत ज्यादा ऑनेस्ट एंड लॉयल होते हैं। इस रेखा की दोस्तों मैं बात कर रहा हूं जो बिल्कुल यहाँ पर आपको बृहस्पति माउंट पर पहुँचती नजर आ रही है। जिनकी भी यह रेखा गुरु माउंट तक पहुँच जाए ऐसे व्यक्ति दिल के बहुत अच्छे होते हैं, धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं और लॉयल एंड ऑनेस्ट टाइप की पर्सनैलिटी रहती है। साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज और देखने वाली है कि इनकी इस रेखा से एक ब्रांच निकलकर नीचे की तरफ बढ़ती हुई, यह जो ब्रांच है इस तरह की ब्रांच मंगल माउंट की तरफ बढ़ रही है। यह जो एरिया रहता है हथेली का मंगल का एरिया कहलाता है और अगर हार्ट लाइन की कोई भी ब्रांच मंगल की तरफ बढ़ती है तो ऐसे व्यक्ति के भीतर अग्रेशन भी नॉर्मल से अधिक होने की संभावना रहती है। ओवरऑल अगर देखा जाए हार्ट की लाइन बहुत अच्छी नजर आ रही है, स्ट्रेट हार्ट लाइन है, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक चीज नजर आएगी इस हार्ट लाइन में इस एरिया में थोड़ी सी वीकनेस है। खास तौर पर यहाँ पर हमें एक आइलैंड जैसा चिन्ह, इस तरह का एक चिन्ह यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। यह जो एरिया है लगभग 60 से 65 के आसपास की एज को इंडिकेट करता है। तो इस एज में इन्हें थोड़ा सा संभल कर चलना होगा, अपनी हेल्थ को लेकर कुछ दिक्कतें हेल्थ से रिलेटेड आने की संभावना को दर्शा रही है यह हार्ट लाइन। अब बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की एंड लाइन ऑफ माइंड की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं माइंड की लाइन कुछ इस तरह से बिल्कुल स्ट्रेट है। मनी ट्रायंगल कंप्लीट नहीं बन पा रहा क्योंकि यहाँ पर कुछ बारीक रेखाएं जो हैं खुला हुआ मनी ट्रायंगल बना रही हैं कुछ इस तरह का, जिस वजह से धन की इनकम अच्छी रहेगी लेकिन खर्चे अधिक होने की वजह से धन संचय में थोड़ी सी दिक्कतें आ सकती हैं। लेकिन इनकम के लिए 36 की एज के बाद बहुत अच्छी इनकम इनकी होने की संभावना नजर आ रही है। एक लंबी माइंड लाइन का होना यहाँ पर इंडिकेट करता है बिल्कुल फ्लॉलेस माइंड लाइन है, माइंड बहुत शार्प रहेगा, मेमोरी ऐसे व्यक्ति की काफी अच्छी रहती है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की तो आप देख सकते हैं लाइफ की लाइन यहाँ पर कुछ इस तरह से इस एरिया तक पहुंचती हुई। यह जो लाइफ की लाइन है इंडिकेट करती है कि नेटिव की जो एज रहेगी लगभग 75 के आसपास, 75 से लेकर 80 के बीच में एज रहने की संभावनाएं। और अगर देखा जाए तो यहाँ पर एक चीज और नजर आएगी आपको, इसी लाइफ लाइन से एक ब्रांच निकलकर चंद्र माउंट की तरफ बढ़ती हुई, यह जो रेखा है दोस्तों यहाँ से एक ब्रांच आपको इस तरह से चंद्र माउंट की तरफ बढ़ती हुई। इस तरह की रेखा अगर लाइफ लाइन से निकलकर बाहर की तरफ मून एरिया की तरफ पहुंचे या खुद ब खुद लाइफ लाइन इस तरफ पहुंच जाए तो ऐसे व्यक्ति अपने घर से दूर किसी दूसरी प्लेस में जाकर परमानेंटली सेटल हो सकते हैं। विदेश जाने की संभावनाएं भी बढ़ जाती हैं और अपने कंट्री में ही कई बार दूसरी स्टेट में जाकर बसने की संभावनाएं भी काफी ज्यादा प्रबल हो जाती हैं। तो घर से दूर सेटल होने की संभावनाएं यहाँ पर काफी ज्यादा नजर आ रही हैं। और अगर हम देखें इनके वीनस माउंट को, तो वीनस माउंट थोड़ा सा कमजोर होता नजर आ रहा है मुझे, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारी ऐसी बारीक वरी लाइंस नजर आएंगी। ऐसी वरी लाइंस का होना अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से मैरिड लाइफ में ऑन एंड ऑफ दिक्कतें आ सकती हैं और ऐसे नेटिव को वरीज रह सकती हैं फैमिली की तरफ से। फैमिली वरीज की वजह से ऐसा व्यक्ति थोड़ी सी परेशानियां झेलता है अपनी लाइफ में अगर वीनस माउंट के ऊपर ऐसे चिन्ह हों। अब बात करते हैं इनके चंद्र माउंट की, तो चंद्र माउंट यहाँ पर काफी क्लियर नजर आ रहा है, बहुत ज्यादा दिक्कत इस माउंट के ऊपर नहीं है। इस तरह की आड़ी रेखा होना, चंद्र माउंट पर किसी भी तरह की आड़ी रेखाएं हों तो शॉर्ट डिस्टेंस ट्रैवलिंग तो होती है, लेकिन साथ ही साथ थोड़ी एंग्जाइटी भी हो सकती है। ओवरऑल कोई मेजर इशू यहाँ पर इनके मून एरिया के ऊपर नजर नहीं आ रहा। तो दोस्तों यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है। तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।